Crypto products and NFTs are unregulated and can be highly risky. There may be no regulatory recourse for any losses for such transactions. तो दोस्तों आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में बात करेंगे कि जो हमने 70 परसेंट के लॉसेज अभी तक कर चुके हैं अपने Cryptocurrency को होल्डिंग करके, वो लॉसेस किस तरह से रिकवर होंगे और क्या कुछ गलती की है हमने कि जिसकी वजह से हमें 70 परसेंट के एक बड़े लॉस का सामना करना पड़ रहा है। यानी कि हमारी कैपिटल अगर टेन रुपीज़ थी तो वहाँ पर हमारे पास केवल तीन रुपये बचे हैं। तो क्या करना होगा ऐसे हालात पर, तो इस पर बात करेंगे। पहले थोड़ा सा मार्केट का जायज़ा यहाँ पर ले लेते हैं। तो हम देखेंगे ओवरऑल यहाँ पर मार्केट हमें ग्रीन रेड ग्रीन रेड देखने को मिल रही है। bitcoin के प्राइस की बात करते हैं तो bitcoin में भी देख सकते हैं कि ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट की गिरावट है। Ethereum में भी ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट की गिरावट है, यानी कि ये आज जो चौबीस घंटे का डेटा है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बात कर रहा हूँ। मार्केट कैपिटलाइजेशन की अगर हम बात करते हैं तो उसके लिए हमें यहाँ पर लेना होगा कॉइन मार्केट कैप को। तो यहाँ पर हम देखेंगे Cryptocurrency की मार्केट कैपिटलाइजेशन ने 900 के नीचे, यानी 900 बिलियन का जो एक आंकड़ा चल रहा था उसके नीचे यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं bitcoin के प्राइस की तो 19,225 के आसपास देखने को मिल रहा है। यानी bitcoin एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर है। इसे सपोर्ट अगर ब्रेक होता तो और गिरावट भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर अपने टॉपिक पे ऊपर आते हैं कि जो हमने गलतियाँ की हैं और आगे हमें उन गलतियों को दोहराना नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों एक रफली से आपको मार्केट कैपिटलाइजेशन का चार्ट मैं ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पर दिखाऊंगा और दूसरा चार्ट यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा कॉइन मार्केट कैप पर। इस तरह से यहाँ पर क्लिक करके भी आप यहाँ पर चार्ट को देख सकते हैं। तो यहाँ से अगर हम बात करते हैं तो मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर हम देखने को मिलेगी तो शुरुआत से अगर हम बात करते हैं, देखो मार्केट कैपिटलाइजेशन इस तरह से नीचे चली और उसके बाद ऊपर गई। तो ऊपर अगर हम देखेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पर हमें मार्केट कैपिटलाइजेशन देखने को मिली और उसके बाद फिर यहाँ से मार्केट नीचे आई। यानी कि अगर यहाँ पर हम बात करेंगे तो लगभग 15 बिलियन यहाँ पर आई थिंक 15 बिलियन होना चाहिए। फिलहाल यहाँ पर आप इस तरीके के चार्ट को देख रहे हो कि यहाँ पर मैं एक रफली यूज़ के लिए आपको दिखा रहा हूँ। एग्जैक्ट फिगर मैं आपको ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम के चार्ट पर दे दूँगा। यहाँ पर देखो एक मार्केट कैपिटलाइजेशन ने 2013 और 12 में यहाँ पर थोड़ा सा एक अच्छी खासा राइज लगाया था और उसके बाद मार्केट कैपिटलाइजेशन आई थी नीचे। फिर यहाँ से एक राइज लगा था और ये राइज हमको ले गया था 2018 तक, ठीक है, जो एक बुल रन था बिट bitcoin के प्राइस में और Cryptocurrency के प्राइस में, और मार्केट कैपिटलाइजेशन 739 बिलियन के आसपास हमें देखने को मिली थी, ठीक है, लगभग। उसके बाद मार्केट कैपिटलाइजेशन फिर टूट के आई थी और लगभग हमें यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो 19 बिलियन के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन टूट के आ गई थी 739 बिलियन से। उसके बाद मार्केट में फिर एक राइज लगा और आपने देखा कि लगभग थ्री ट्रिलियन के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन हमें देखने को मिली थी।
यहाँ पर ये आपको समझ में आ गया होगा, एक रफली आउटलुक मैंने दिखाया कि bitcoin की, जैसे कि यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कि लगभग 800 बिलियन के नियर अबाउट यहाँ पर मार्केट कैपिटलाइजेशन चली गई थी और वो गिरकर यहाँ पर आई थी कुछ ही महीनों के अंदर। यहाँ पर ये मंथली चार्ट है और कुछ ही महीनों के अंदर वो यहाँ पर मार्केट कैपिटलाइजेशन देखने को मिली थी 19 बिलियन के आसपास, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम बात करेंगे तो फिर मार्केट कैपिटलाइजेशन में ऊपर एक राइज देखने को मिला था और 90 बिलियन से, आप समझने वाली बात है कि मार्केट कैपिटलाइजेशन हमें 3 ट्रिलियन के आसपास देखने को मिली थी। इतना ज़बरदस्त रिटर्न था। तो हुआ क्या है, देखो सबसे पहले अपनी गलती समझ लो कि आप लोग परेशान हो, आपका 70% लॉस है, तो क्यों है, उसकी वजह क्या है। देखो मार्केट में जब एक रन चलता है, जैसे कि एक बुल रन चला, मार्केट ऊपर गई, ठीक है, और मार्केट ने इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर गई मार्केट, और उसके बाद जब ऊपर एक काफ़ी ज़्यादा हाइप बना चुकी, एक हाई को लगा चुकी, तो वहाँ पर हमें समझना होता था कि मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ से नीचे आ सकती है। देखो नवंबर के महीने में ही मैंने आपको बताया था कि मार्केट कैप, यहाँ से मार्केट Cryptocurrency की डाउन जा सकती है। तो आप देख रहे हो मार्केट लगातार डाउन जा रही है। तो हमें समझना ये होता है कि जब मार्केट में एक तेज़ी आ जाती है, आपको यहाँ पर ये समझना होता है, मार्केट में जब एक तेज़ी आ जाती है तो वहाँ पर मार्केट की तेज़ी को हमें समझना होता है और वहाँ पर हमें अपने प्रॉफिट को बुक करना होता है। लेकिन हमने क्या किया, हमने प्रॉफिट को बुक नहीं किया वहाँ पर और टॉप पर बाई कर लिया। सबसे बड़ी गलती टॉप पर बाई कर लिया। हमेशा दोस्तों बॉटम तलाशा जाता है और बॉटम पे ही इन्वेस्टमेंट किए जाते हैं और वो हमें अच्छा खासा रिटर्न देते हैं। लेकिन यहाँ पर हमने टॉप पर इसको बाई कर लिया, तो बाई कर लिया, खैर कोई बात नहीं, उसके लिए अब जो कर लिया है वो तो कर ही लिया है। लेकिन यहाँ पर इस तरीके की चीज़ें अब हमारे साथ गुजर रही हैं कि कुछ को लग रहा है Cryptocurrency मार्केट बहुत बेकार है, कुछ को लग रहा है कि Cryptocurrency में कुछ नहीं था, हम लोग आकर फंस गए इसमें। तो ऐसा नहीं है मेरे भाई, मार्केट अपने एक फेस के हिसाब से चलती है। काफ़ी बार मैंने आपको बताया कि मार्केट में अगर एक अप ट्रेंड आएगा तो मार्केट में एक डाउन ट्रेंड भी आएगा, मार्केट में एक साइडवेज कंडीशन भी आएगी, और यही तीन कंडीशन ही होती है मार्केट में। और यहाँ पर देखो कल के दिन मैंने एक ट्वीट भी किया था कि सब कुछ हारो लेकिन हिम्मत मत हारो। हिम्मत अगर हार गए तो यहाँ पर सब कुछ बेकार हो जाएगा। अब यहाँ पर जो डर जाएगा, इस मार्केट को देखकर जो डर जाएगा, मार्केट से आउट हो जाएगा, अपने 70% लॉस को बुक करके, वो दोबारा कभी मार्केट में Cryptocurrency मार्केट में इंटर नहीं कर पाएगा, ये मैं बोल रहा हूँ। और यहाँ पर जो टिका रहेगा वो मार्केट को यहाँ पर अच्छे से समझेगा। अब देखो यहाँ पर जो मार्केट कैपिटलाइजेशन हमें क्या कह रही है, यहाँ पर जो 50 पीरियड मूविंग एवरेज का चार्ट है ना, इस पर मार्केट कैपिटलाइजेशन ने आकर सपोर्ट लिया, ऊपर गई, फिर सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गई, अभी फिर ती, तीसरी बार यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रही है। लेकिन अब कुछ चीज़ें अलग हैं मेरे भाई। कैसे अलग हैं यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश करूँगा, एक फेयर पेज को ओपन करूँगा और यहाँ पर मैं इन्फ्लेशन का डेटा आपको यहाँ पर देखने की दिखाने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ से आप भी जाकर आपके सामने इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप भी यहाँ पर आकर देख लो, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक डेटा ओपन होके आएगा, कुछ एक मैप ओपन होके आएगा पूरे वर्ल्ड का। तो ये मैप हमें क्या बता रहा है? देखो ये सारी चीज़ें देख कर चलो, Cryptocurrency में ट्रेडिंग ही करना एक आपका काम नहीं है, उसके ज़रिए आप अर्निंग नहीं कर सकते हो। आपको वर्ल्ड वाइड क्या हो रहा है इस पर समझना होगा। इकोनॉमिक्स एक सब्जेक्ट है, काफ़ी लोग जानते होंगे, काफ़ी लोग उसके स्टूडेंट रह चुके होंगे और काफ़ी लोग नहीं भी रहे होंगे, और काफ़ी लोगों का जिनका मन पढ़ाई से चोरी करते थे तो उनको तो बिल्कुल ही समझ में नहीं आएगा। लेकिन काफ़ी लोग इस चीज़ को समझते हैं कि इकोनॉमिक्स के आधार पर हमें समझना होता है डिमांड और सप्लाई का खेल। इससे पहले भी मैंने काफ़ी बार इन्फ्लेशन के बारे में बताया, उस वक्त लोगों को नहीं समझ में आया, लेकिन अब काफ़ी ज़्यादा यूट्यूबर, आपके जो फेवरेट यूट्यूबर हैं वो भी आपको इन्फ्लेशन के बारे में बता रहे हैं। लेकिन सबसे पहले इंडिया के अंदर अगर बात करेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने ही सबसे पहले इन्फ्लेशन के बारे में Cryptocurrency यूट्यूबर्स में सबसे पहले मैंने ही आपको बताया, रिसेशन के बारे में मैंने अप्लाई किया, बताया आपको। उसके बाद मैंने ब्लैक स्वान के बारे में बताया आपको, किस तरीके का इवेंट होता है, किस तरह से उसमें आगे आने वाले वक्त में क्या हो सकता है। इन्फ्लेशन यहाँ पर जो मैप को अगर हम देखते हैं, इसकी बात करते हैं तो हम देख सकते हैं यहाँ पर कुछ रेड कलर के, बिल्कुल डार्क रेड कलर के यहाँ पर कुछ निशान हमें देखने को मिल रहे हैं, कुछ पिंक कलर के निशान देखने को मिल रहे हैं, कुछ थोड़ा सा डार्क पिंक देखने को मिल रहे हैं। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है मेरे भाई कि जो डार्क रेड है ना, ये हायर इन्फ्लेशन जिस जिस कंट्री में है उसको यहाँ पर शो कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखो एक लिस्ट है, यहाँ पर चाइना की अगर बात करोगे 2.1 का इन्फ्लेशन रेट है, काफ़ी एक बेहतर, काफ़ी और ज़्यादा। देखो अगर हम अपने इंडिया से बात करेंगे तो इंडिया से बहुत दूर नहीं है, इंडिया का पड़ोसी मुल्क है, 2.1 का इन्फ्लेशन रेट है। अपने इंडिया में अगर बात करोगे 7.04 का इन्फ्लेशन रेट है। अब यहाँ पर और अब नीचे आते हैं, उसके बाद सऊदी अरबिया का नाम आता है, 2.2 की इन्फ्लेशन, जापान 2.5, स्विट्ज़रलैंड 2.9, इंडोनेशिया 4.35। यानी इंडोनेशिया तक की इन्फ्लेशन जो है ये तक तो ठीक है, यहाँ पर तो मार्केट ये है कि हाँ ज़्यादा महंगाई है और ना ज़्यादा चीज़ें सस्ती हैं, मतलब एक ऐसे रेट की हैं जहाँ पर हमें उसको ख़रीदने में आसानी हो रही है। अब यहाँ पर और नीचे आते हैं, Australia, South Korea, Singapore, France तक आते हैं तो यहाँ पर फाइव के ऊपर इन्फ्लेशन रेट है। लेकिन जैसे ही हम फाइव को क्रॉस करते हैं तो हम एक ऐसी जोन में एंटर कर जाते हैं इन्फ्लेशन के अकॉर्डिंग, जो यहाँ पर बोली जा सकती है कि अब ये धीरे धीरे हाई हो सकती है और हमें चीज़ें इतनी ज़्यादा महंगी हो सकती हैं कि यहाँ पर हमारी गवर्नमेंट को उसको रोकथाम करने की ज़रूरत पड़ सकती है। ज़रूरत पड़ेगी, जाहिर सी बात है। वो जो फंडा है इन्फ्लेशन का कम करने का, वो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ कि जो सेंट्रल बैंक होते हैं कंट्रीज़ के, वो वहाँ पर अपने जो इंटरेस्ट रेट कम किए होते हैं उस इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देते हैं, जिसकी वजह से पैसा बैंकों में, जैसे कि हमारा पैसा अगर हमारे पास रखा है एक्सेस, तो हम ये सोचेंगे यार इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है तो बैंक में रख दो तो इंटरेस्ट मिलेगा इसका, ठीक है। और जो गवर्नमेंट मतलब जो बैंक्स लोन दिए होते हैं उनके लोन लोन्स रिटर्न होने लगते हैं वापस बैंक में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हायर रेट होता है। तो लोग सोचते हैं यहाँ पर नुकसान हो जाएगा, ब्याज मतलब इंटरेस्ट देगा ज़्यादा नुकसान होगा तो उससे बड़ा वापस कर दो बैंक को। तो इस तरीके की चीज़ें होती हैं। तो कहने का मतलब सप्लाई और डिमांड का खेल, यहाँ पर जब तो प्रोडक्शन ज़्यादा होता है और सप्लाई, पैसे की सप्लाई कम होती है, तो वहाँ पर चीज़ें ज़्यादा हो जाती हैं, तो चीज़ें सस्ती बिकने लगती हैं, तो वो इन्फ्लेशन का दौर नहीं होता है। और वहीं पर जब होता यह है कि देखो जो सेंट्रल बैंक होते हैं, जब मंदी का दौर होता है तो मंदी में वो अपनी करेंसी को छापने लगते हैं ज़रूरत से ज़्यादा और उसको सर्कुलेट करने लगते हैं मार्केट में। सर्कुलेट करने का तरीका ये होता है कि लोन के माध्यम से आपको पहुंचा दिया जाता है पैसा, ठीक है। तो काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं, फिर वहाँ से एक बढ़ता जाता है, मतलब सप्लाई में जो सप्लाई होती है पैसे की वो ज़्यादा हो जाती है मार्केट में, और जो डिमांड होती है चीज़ों की वो बढ़ जाती है। यानी डिमांड और सप्लाई, ये खेल आप जिस दिन समझ लोगे तो उस दिन बहुत कुछ आपको मार्केट के बारे में समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर हम आप बात करते हैं तो South Africa, India, Germany, Mexico, Canada, Italy, Euro area, United States. देखो यहाँ पर bitcoin और Cryptocurrency में यूनाइटेड स्टेट, यूनाइटेड किंगडम, ठीक है, और इस तरीके के जो मुल्क हैं यहाँ पर वो ज़्यादा इम्पैक्ट करेंगे, क्योंकि यूएस से ज़्यादा कुछ जुड़ा हुआ है चीज़ें, काफ़ी कुछ Cryptocurrency मार्केट की। तो अगर हम देखेंगे तो पीछे 8.3 का इन्होंने इन्फ्लेशन रेट दिया था, अभी यहाँ पर इन्फ्लेशन रेट इनका 8.6 है। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि देखो फिर वापस हम चार्ट पर आते हैं, जब जब एक टॉप लगाने के बाद bitcoin का प्राइस या Cryptocurrency की मार्केट कैपिटलाइजेशन नीचे आई तो वहाँ पर इन्फ्लेशन वगैरह का कोई मामला नहीं था। पीछे की बात कर रहा हूँ 2018 की। तो फिर वहाँ से मार्केट ने सर्वाइव किया और मार्केट गई ऊपर। अभी क्या है, Cryptocurrency मार्केट जो लगभग 2011 से अस्तित्व में आई, मतलब पहले बन गई थी 2009 में, लेकिन उसके बाद ट्रेडिंग इसकी स्टार्ट हुई लगभग 2010 और 2011 में। तो उसके बाद से इन्फ्लेशन को देखा ही नहीं था Cryptocurrency मार्केट ने। ये पहला मौका है जब इन्फ्लेशन को मार्केट देख रही है, Cryptocurrency मार्केट देख रही है। तो एक भारी भरकम गिरावट भी आपको होती दिख रही है। अब जैसे यहाँ पर bitcoin के प्राइस की अगर हम बात करेंगे, बीटीसी के प्राइस की, तो हम देख सकते हैं कि बीटीसी का चार्ट हम लेते हैं और कल की जो मैंने आपको मंथली क्लोजिंग दिखाई थी, अगर यहाँ पर देखेंगे तो एक मंथली क्लोजिंग दिखाई थी, यहाँ पर ये मंथली क्लोजिंग हुई है वाइट कलर का मूविंग एवरेज 50 पीरियड के नीचे, और यहाँ पर क्लोज किया कैंडल ने, और आप देखो कि दूसरी कैंडल भी नियर अबाउट नीचे ही जा रही है। अब यहाँ पर जो सपोर्ट हमारे पास मेजर सपोर्ट है 19,800 का है, वो तो लगभग टूट ही गया है, और उसके बाद जो सपोर्ट है 17,600 का, जो यहाँ पर bitcoin तोड़ सकता है। तो कहने का मतलब यहाँ पर अभी घबराने की ज़रूरत नहीं है। देखो मार्केट मच चुकी है, मार्केट में जितना घायल होना तो हो गए हैं, थोड़ा बहुत घायल और होंगे। तो अब यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अब चोटों से डरना नहीं है, अब आपको यहाँ पर समझना है कि आपको करना क्या, क्योंकि अगर टेंशन में दिमाग को रखोगे तो फ़ायदा कुछ हासिल होगा नहीं। यहाँ पर टेंशन को रखो किनारे और सोचने की कोशिश करो कि सेवेंटी परसेंट का लॉस हुआ है, क्यों हुआ है वो यहाँ पर मैंने बताया, क्योंकि टॉप पर बाई किया था, बिना सोचे समझे बाई किया था, बहुत जल्द आपको अमीर बनना था, सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता, अमीर बनने का कोई शॉर्टकट नहीं होता है, सारी चीज़ें होती हैं दिमाग से और आपके एफर्ट से कि कितना आप टेक्निकली स्ट्रांग हो, फंडामेंटली कितना स्ट्रांग हो, जो चीज़ आप बाई कर रहे हो उसके टेक्निकल और फंडामेंटल कैसे हैं, आगे मार्केट किस तरह से रिएक्ट कर सकती है, ये सारी चीज़ें आपको समझनी होती हैं। तो ये हो गई bitcoin की बात। और यहाँ पर बात करते हैं, अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन की, तो हम देख सकते हैं कि उसी तरीके का यहाँ पर मामला देखने को मिल रहा है। फिफ्टी पीरियड पर सपोर्ट मिल रहा है मार्केट कैपिटलाइजेशन को, और मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर टूट सकती है तो अभी अगर हम बात करेंगे तो eight fifty eight hundred fifty billion के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। ये टूट सकती है मेरे भाई, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मैं फिर बोल रहा हूँ कि यहाँ पर बीटीसी के प्राइस ने, Cryptocurrency के प्राइस ने, Cryptocurrency मार्केट ने कभी भी इन्फ्लेशन को नहीं देखा था, कभी भी इन्फ्लेशन का सामना आमना नहीं हुआ था उससे। देखो यहाँ पर अगर इसको जब भी आपको कुदरत आपके सामने कोई चीज़ ऐसी लाती है जिसको आपको लगता है कि हमारा नुकसान होगा, तो एक तरीके से अगर ये सोचो कि इन्फ्लेशन की वजह से अगर यहाँ bitcoin के प्राइस में या Cryptocurrency मार्केट के प्राइजेस में इतनी भारी भरकम गिरावट अगर होती है तो वहाँ पर एक मौका भी तो होता है ना मेरे भाई कमाने का। अब यहाँ पर करना क्या है, देखो मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर गिरती है, देखो पहले भी मैंने एक टारगेट दिया था 763 बिलियन का, जिन लोगों ने वो वीडियोस देखे होंगे तो उनको अच्छे से याद होगा। मार्केट ने उसको लगभग यहाँ पर हिट किया, अगर इस पर कैंडल रखेंगे तो यहाँ पर आप देखना तो 762 बिलियन तक मार्केट कैपिटलाइजेशन आई, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो सकता है आगे, अब मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर और नीचे जाती है, अगर यहाँ पर हम बात करते हैं तो हम देखेंगे तो मार्केट कैपिटलाइजेशन को सपोर्ट कहाँ मिल रहा है, इस कैंडल का। यहाँ पर मैं मैग्नेट को लेता हूँ, एग्जैक्ट इसको यहाँ पर फिट करता हूँ इस लाइन को। अब देखो मार्केट को इसी लाइन पर यहाँ पर सपोर्ट मिल रहा है। अब समझना यहाँ पर चीज़ को, पीछे का जो हाई था मार्केट कैपिटलाइजेशन का वो था सिक्स सेवन हंड्रेड सिक्सटी वन का। तभी मैंने आपको बोला था कि सेवन हंड्रेड सिक्सटी थ्री बिलियन तक मार्केट कैपिटलाइजेशन नीचे जा सकती है और मार्केट कैपिटलाइजेशन गई भी। अब यहाँ पर देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पर ये अगर एरिया, ये सपोर्ट अगर ब्रेक होता है तो हम कहाँ तक आ सकते हैं, हम आ सकते हैं मेरे भाई, थोड़ा सा आप घबराना नहीं, बस जितनी चोट लगनी थी लग चुकी है, थोड़ी बहुत चोटें और लग सकती हैं। मैं यहाँ पर फिर बोल रहा हूँ और मैं इसको कर लेता हूँ येलो, ठीक है, और उसके बाद इसको यहाँ पर इस तरह से रख देता हूँ। तो देखो ये दो फिगर निकल कर आए, यानी कहने का मतलब ये है कि हम 400 बिलियन तक जा सकते हैं, 450 बिलियन, 440 बिलियन या 400, तो इस बीच में हम कहीं पर जा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर एक सपोर्ट है। अब एक चीज़ मैं बहुत काम की बताऊँ आपको, मार्केट में सपोर्ट रेजिस्टेंस जो बनते हैं वो पीछे की हिस्ट्री को देख के बनते हैं। अब यहाँ पर हिस्ट्री पर देखोगे तो यहाँ पर ये सपोर्ट है, ये सपोर्ट यहाँ पर ले रही है मार्केट, ये सपोर्ट मिलता है तो यहाँ पर अगर देखोगे मेरे भाई तो इस जगह पर कुछ जैसे ज़िंदगी नहीं होती है, बहुत से लोगों बोलते हैं बड़ी ज़िंदगी खाली खाली हो गई, उसी तरीके से यहाँ पर मार्केट भी बड़ी खाली खाली है, अगर गिरी तो सीधे नीचे आएगी, ये चीज़ का ध्यान रखना। इन्फ्लेशन से जूझ रहे हैं हम। यहाँ पर देखो मैंने नक्शा भी दिखा दिया आपको, सारे नक्शे दिखा दिए। चाइना मुल्क बगल में है, देखो 2.1 का इन्फ्लेशन है, इंडिया उसके बिल्कुल साइड में है 7.4 का है। यहाँ पर अगर हम आ जाते हैं अपना यूएस किधर पड़ेगा, देखो मैंने इसमें देखा था, मैं भूल गया, यहीं कहीं पे है। तो चलो यूएस का ही मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, वरना वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। यूएस का 8.6, यूनाइटेड किंगडम 9.1, ये सब चीज़ें बहुत इम्पैक्ट करती हैं Cryptocurrency मार्केट को। तो और यहाँ पर एक फैक्ट ये भी, एक सच्चाई ये भी है कि घबराने की इस बात से आपके दिल को करार आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर स्टॉक मार्केट भी गिर रही है, यहाँ पर जो यूएस की मार्केट है स्टॉक्स की वो भी गिर रहे हैं, यूएस के जितने भी स्टॉक्स हैं वो नीचे गिर रहे हैं, कमोडिटीज़ है वो नीचे गिर रही है, गोल्ड भी ऑलरेडी नीचे ही गिर रहा है। यहाँ पर गोल्ड का चार्ट भी मैं आपको दिखा देता हूँ, तो गोल्ड भी आपको नीचे ही गिरता दिखेगा, ऊपर जाता नहीं दिखेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि गोल्ड इस पॉइंट से नीचे ही आ रहा है मंथली चार्ट पर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, एस पी फाइव हंड्रेड का चार्ट देखोगे नीचे ही आ रहा है, ठीक है। अपना निफ्टी देखोगे तो नीचे ही आ रहा है। तो इससे आपको समझना होता है ना कि मार्केट में सब कुछ तो नीचे आ रहा है मेरे भाई। तो यहाँ पर हम ये सिर्फ लकीर पीटें कि हाँ सिर्फ Cryptocurrency में ऐसा हो रहा तो नहीं, तो फिर तो सारी मार्केट ख़राब हुई। अगर आप ये सोच रहे हो Cryptocurrency मार्केट ख़राब है तो फिर तो सारी मार्केट ख़राब हुई कि आप देखोगे तो पीछे से इतनी तेज़ी लगी थी और इतना गिरावट कर रही, तो मार्केट का हक है मेरे भाई। यहाँ पर मार्केट में जब प्रॉफिट बुकिंग होती है तभी मार्केट नीचे गिरती है, आई बात समझ में। तो प्रॉफिट बुकिंग कौन करता है? जो स्मार्ट ट्रेडर, स्मार्ट इन्वेस्टर होते हैं वो करते हैं प्रॉफिट बुकिंग। हमारे आपके जैसे तो होते ही हैं कि दूसरों की बात पर चने की झाड़ पर चढ़ जाते हैं और उसके बाद अपने लॉसेस को कर लेते हैं, उसके बाद समझ में आता है लुटने के बाद हमारे, देखो हम इन हम लोग के अंदर ये सबसे बड़ी कमी है कि सब पहले लुट जाते हैं, पहले लुट लुटेरों को पूरा मौका देते हैं कि लूट लो, ठीक है, उसके बाद सीखेंगे। लुटने से पहले सीखने की कोशिश नहीं करेंगे। एक गलती अभी हुई है, टॉप पर इन्वेस्टमेंट किया है, कोई बात नहीं, क्योंकि गलती इंसान से ही होती है, इंसान ही गलती, मतलब एक गलती ही है इंसान, अगर आप बात करोगे तो एक गलती ही है। और यहाँ पर उन गलतियों को सीखना होता है आपको। अब यहाँ पर आपने जो गलती की उसको सीखना, यहाँ पर वीडियोस में बहुत ही ऐसे वीडियोस आप तक पहुँचाता हूँ जो काफ़ी काम के आपके होते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको बस समझना होता है कि करना क्या है। क्योंकि देखो मैं आपको सिर्फ बता सकता हूँ, बाकी आपको, अब काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा कि सर मार्केट अगर और नीचे गिरेगी तो अपने क्या होल्डिंग्स बेच दें? इसका जवाब मैं नहीं दूंगा, इसका जवाब मैं बिल्कुल नहीं दूंगा, ऑनेस्टली बोल रहा हूँ। मैंने आप तक ये बताया। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ और सजेशन देता हूँ कि क्या मार्केट रिकवर करेगी यहाँ से, हमारे लॉसेस कैसे रिकवर होंगे। लास्ट वीडियो का पार्ट है, यहाँ पर मैं बताता हूँ। देखो जब इतनी बड़ी यहाँ पर तेज़ी, उसके बाद एक गिरावट हुई, मार्केट ने सपोर्ट लिया, ऊपर गई, फिर एक कोरोना पीरियड आया कोविड नाइन्टीन का, तो मार्केट में एक फ्लैश गिरावट हुई और फिर मार्केट ने वहाँ सर्वाइव करके एक नए टॉप को क्रिएट किया। सारी मार्केट की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, सिर्फ Cryptocurrency मार्केट की बात नहीं कर रहा हूँ, ग्लोबली सारी मार्केट की बात कर रहा हूँ। उसके बाद मार्केट फिर गिर रही है। तो आपने जो ले लिया है, अगर मैं आपकी जगह होता, मैं आपको ऐसे तो डायरेक्ट सजेशन नहीं दे सकता, लेकिन मैं अगर आपकी जगह होता, मेरे पास जितनी होल्डिंग में ऑल्ट कॉइन्स हैं, अच्छे अच्छे ऑल्ट कॉइन्स हैं, मैं मीम टोकन्स को ज़्यादा पसंद नहीं करता हूँ, ना ही लेता हूँ, शिबा इनू मेरे पास है, ठीक है, तो इन सारे टोकन्स को मैं रखूँगा, बेचूंगा नहीं। हाँ, लिक्विड मनी मेरे पास होनी चाहिए। इन्फ्लेशन से, रिसेशन से, डिप्रेशन से बचने का जो उपाय होता है बस ये है कि जो लिक्विड मनी है उसको पास अपने पास ज़्यादा ज़्यादा रखने की कोशिश करो। Cryptocurrency मार्केट में काम करते हो तो वहाँ के जो स्टेबल टोकन है वो आपकी लिक्विड मनी है, या आप आईएनआर के पेयर में ट्रेडिंग करते हो Cryptocurrency की तो आईएनआर आपकी लिक्विड मनी है, आप उसको कैश में रखो। जब भी मौका लगे कि हाँ भाई bitcoin कभी सोचा नहीं होगा कि दस हज़ार तक वापस आ सकता है, हो सकता है दस हज़ार तक आ जाए, बारह हज़ार तक आ जाए, तो उस मौके पर चौका मारने के लिए बैट का तो होना ज़रूरी है ना। बैट को यहाँ पर मैंने कंपेयर किया लिक्विड मनी से। जैसे ही मौका मिले अपने बैट से चौका मारो, ठीक। और जो आपके पास होल्डिंग है एज इट इज़ उसको रखा रहने दो। बोलो यहाँ पर जैसे कि like BTC, Ethereum, Solana, Link, बहुत बड़ी बड़ी Cryptocurrency हैं जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन ज़्यादा है, कुछ की मार्केट कैपिटलाइजेशन कम है, कुछ बिल्कुल ही कम है। तो ये सारी Cryptocurrency जो आप आपने बाई करके रख ली उसको रखे रहो, उसके बारे में ज़्यादा सोचो नहीं। अब नज़र रखो चील की, एक बास की नज़र रखो मार्केट पर और डिप का वेट करो। कुछ भी डिप मिलेगा, सपोर्ट, इंपॉर्टेंट सपोर्ट अगर bitcoin का भी ब्रेक होता है यहाँ पर आप देख रहे हो तो मार्केट आएगी चौदह हज़ार से बारह हज़ार, उन्नीस हज़ार पे ऑलरेडी हम यहाँ पर खड़े हैं। सत्रह हज़ार पहला लेवल देख सकते हैं, चौदह हज़ार उसके बाद देख सकते हैं, बारह हज़ार उसके बाद देख सकते हैं। ये तीन ही लेवल मैं अभी आपको दे रहा हूँ, ज़्यादा आगे की बात नहीं कर रहा हूँ। आगे मार्केट में किस तरह से यहाँ पर मामला बनेगा वो देखने वाली बात होगी, क्योंकि यहाँ पर डर ये लगता है कि जैसे कि यूएस की बात करते हैं तो 8.3 था पहले, जो नए आंकड़े आए वो हो गए 8.6, यानी इन्फ्लेशन बढ़ रहा है। यूनाइटेड किंगडम की बात करते हो तो 9 का इन्फ्लेशन रेट था, आखिरी में आंकड़े आ गए 9.1 के, यानी कि इन्फ्लेशन रेट बढ़ रहा है। स्पेन की बात करते हो 8.7 था, 10.2 हो गया। ब्राज़ील की बात करते हो तो 12.13 था, 11.73 हुआ, तो थोड़ा सा कम हुआ वहाँ पर। वहीं पर अगर यहाँ पर रशिया की बात करते हो तो रशिया में भी थोड़ा सा कम हुआ, लेकिन यहाँ पर अर्जेंटीना और टर्की की बात करते हो तो यहाँ पर आपको बढ़ा हुआ दिखेगा। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि इंडिया में थोड़ा सा इन्फ्लेशन कम होता दिख रहा है, तो कहीं मतलब कमी जो हो रही है वो बहुत माइनर सी हो रही है और बड़ा बढ़ोतरी जो हो रही है थोड़ा सा बढ़ रहा है। तो ये दिल में आ रहा है कि भाई ये इन्फ्लेशन अगर और बढ़ती है, क्योंकि देखो सेवन परसेंट, एट परसेंट और दस परसेंट ही इन्फ्लेशन जिन देशों में है तो वहाँ के हाल अच्छे खासे ख़राब हो गए हैं। तो आप सोचो टर्की में 73.5 परसेंट की इन्फ्लेशन रेट है, अर्जेंटीना में 60 परसेंट का इन्फ्लेशन रेट है। अगर यहाँ पर हम रशिया की बात करते हैं तो 17 परसेंट का इन्फ्लेशन रेट है, जबकि इतना बड़ा एक देश है और यहाँ पर युद्ध, युद्ध की वजह से ही सारी चीज़ें हुई हैं। तो थोड़ा सा ही मोटिवेशनल वीडियो भी था और बाकी साथ साथ आपको टेक्निकल भी समझाने की कोशिश की है। उम्मीद करेंगे कि आप इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा उठाओगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करोगे। जो लोग नए हैं चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करेंगे, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करेंगे। नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ फिर किसी यूनिक कंटेंट के साथ। जब तक के लिए मुझको इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय Bharat। Crypto products and NFTs are unregulated and can be highly risky. There may be no regulatory recourse for any loss for such transactions.